हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं संजय चौहान आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के साथ हाजिर हैं जो करंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो है विशाखापट्टनम में अभी हाल में हुए गैस हादसे से संबंधित। तो आइए चर्चा करते हैं इस विषय पर और देखते हैं आखिर कौन सी वो गैस है जिससे इतने लोगों की जान गई और कई लोगों की हालत बहुत ज़्यादा गंभीर है। तो आइए चर्चा करते हैं इसके बारे में और देखते हैं कहाँ कैसे ये हादसा हुआ। आप देख रहे हैं आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में एक गैस हादसा हुआ और सुबह तड़के करीब दो तीस के करीब ये हादसा हुआ था। सात मई के दिन ये हादसा हुआ दो बजकर तीस मिनट के करीब, और एक गैस का रिसाव हुआ जिस गैस का नाम था स्टायरिन। क्या था? स्टायरिन। आपको याद रखना है, स्टायरिन गैस के कारण ये सब हुआ है। स्टायरिन इस गैस का नाम है। इसके रिसाव से लगभग अभी तक बारह लोगों की जान जा चुकी है और कई लोगों की हालत काफ़ी गंभीर बताई जा रही है। आपको बता दें, आपको यहाँ हम दिखा देते हैं मैप के ज़रिए कि विशाखापट्टनम कहाँ है। तो आप देखेंगे इसमें, आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इंडिया का ये मैप है, इसमें आप विशाखापट्टनम को देख पा रहे हैं, आंध्र प्रदेश दिखाया गया है आपको यहाँ, और ये विशाखापट्टनम है। यहीं पे एक कंपनी है जिसका नाम है एलजी पॉलीमर। क्या नाम से है? LG polymer. LG polymer एक कंपनी है और उसमें गैस का रिसाव हुआ। उस गैस का नाम क्या था? स्टायरिन। अभी अब मैंने आपको बताया था स्टायरिन गैस का रिसाव हुआ। ये एक जहरीली गैस है जिसके रिसाव से उल्टी और दर्द, थकान, कमजोरी जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और इसमें बेहोशी की हालत में और इससे जान भी जा सकती है। इसीलिए अब तक जो खबर आई है उसमें पता चला है कि लगभग बारह लोगों की मौत हो चुकी है और कई लोग हॉस्पिटल में भर्ती हैं। आपको बता दें, ये आप जैसा कि देख पा रहे हैं ये विशाखापट्टनम है। यहीं पर एक प्लांट था एलजी पॉलीमर कंपनी का जो अभी शुरू होने वाला था, अभी शुरू नहीं हुआ था, नया प्लांट लगाया था, वो अभी शुरू होने वाला था। और आपको बता दें जो एलजी पॉलीमर कंपनी है ये दक्षिण कोरिया की कंपनी है। कहाँ की कंपनी है? दक्षिण कोरिया की। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन इस हिसाब से ही बन सकता है कि अभी हाल में ही गैस हादसा हुआ, वो जो एलजी पॉलीमर कंपनी है वो कहाँ की है, किस देश की है, तो आप बता देंगे दक्षिण कोरिया की है। ठीक है, तो यहाँ से आपको ये जानकारी मिल जाती है। इसके अलावा आपको बता दें ये इस गैस का रिसाव से लगभग आसपास के पाँच गांव प्रभावित हुए और तीन किलोमीटर की एरिया में, पूरे एरिया में इस गैस ने अपना प्रभाव छोड़ा। इस गैस को ख़त्म करने के लिए एक जो रसायन का प्रयोग किया गया उसका नाम भी बता देते हैं हम आपको। वो रसायन था Para tertiary butyl catechol, para tertiary butyl catechol रसायन का प्रयोग किया गया जो इसके वाष्प को ख़त्म कर सकता था और गुजरात से उसे मंगाया जा रहा है। गुजरात सरकार ने आदेश भी दिया है और कहा भी है कि गुजरात से वो भेजा गया है। और तो ठीक है, तो आप इसका नाम भी याद रखें, पैरा टर्सरी ब्यूटाइल कैटेकॉल जो होता है वो इस तरीके की गैस को, वाष्प को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वो एक रसायन होता है। ठीक है, अब आपको कुछ मैप के ज़रिए से हम दिखाना चाहेंगे। आप देखेंगे यहाँ पे ये प्लांट है जो एलजी पॉलीमर का है, ये प्लांट है जो वाइजैग यानी कि विशाखापट्टनम में है, वो ये प्लांट है, आप देख सकते हैं एलजी पॉलीमर का। इसके अलावा आप देख सकते हैं नीचे कि कैसे हादसा हुआ, कई लोगों की जान गई, अफरा तफरी मच गई, बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो बहुत बड़ा गैस हादसा, बहुत दर्दनाक गैस हादसा हुआ है। इसके अलावा आप जानने की कोशिश करेंगे हम कि आखिर ये स्टायरीन होती क्या है, कैसी गैस है। आप देखेंगे भोपाल गैस त्रासदी के बाद ये बहुत बड़ा गैस हादसा है। भोपाल गैस त्रासदी में मिथाइल आइसोसाइनाइड का प्रयोग हुआ था, वहाँ उससे जनहानि हुई थी। तो हम जानेंगे आज स्टायरीन गैस क्या होती है। स्टायरीन के बारे में देखने की कोशिश करते हैं। तो आपको जैसा कि यहाँ दिख रहा होगा, स्टायरीन गैस प्लास्टिक, जो स्टायरीन गैस है वो प्लास्टिक, पेंट, टायर जैसी चीज़ें बनाने में इस्तेमाल होती है। इंसानों के शरीर में जाने से आँखों में जलन, सांस लेने में तकलीफ, बेहोशी और उल्टी जैसी परेशानियाँ होने लगती हैं। इसका नर्वस सिस्टम पर सीधा असर होता है। इसका मतलब है कि आपको जनहानि की पूरी संभावना है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि नर्वस सिस्टम जो आपका है उस पर सीधा असर करती है। स्टायरीन को एथेनिल बेंजीन या बिनालेन बेंजीन और पेन फेनिलिथीन के रूप में, फेनिलिथीन के रूप में भी जाना जाता है। ये इसके नाम हैं, ये इन रूपों में भी इसे जाना जाता है। ये आप देख लेंगे। अगर किसी भी एग्जाम में अगर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनको किन किन नामों से भी जाना जाता है तो आप बता देंगे। आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे यह एक रंगहीन तरल पदार्थ जैसा ही गैस होती है, हालांकि कुछ सैंपल में यह पीले रूप में भी दिखाई देती है, लेकिन रंगहीन गैस है ये, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आप देखते हैं स्टायरीन पॉलीस्टायर स्टाइनिन पॉलीस्टाइनिन और कुछ कॉपोलीमर का अग्रदूत है। साल 2010 में क्या हुआ, लगभग 25 मिलियन टन स्टाइलिन का उत्पादन किया गया था। दो 2018 में बढ़कर लगभग 35 मिलियन टन हो गया। साल अठारह सौ उनतालीस की बात है, ये चीज़ आपको देखनी है, ये महत्वपूर्ण तथ्य है। अठारह सौ उनतालीस में जर्मन एपोथेकरी, इनका नाम था जर्मन एपोथेकरी एडवर्ड साइमन थे जो एडवर्ड साइमन ने अमेरिकी स्वीट गम ट्री के रॉल लैटिन एक बाष्प तरल को अलग कर दिया। ये जो रसायन था इससे इन्होंने एक स्टीगम ट्री के रोल से अलग किया, बाष्प तरल को अलग किया, तो उन्होंने उस तरल को स्टायरोल नाम दिया। क्या नाम दिया? स्टायरोल। ये स्टायरोल यानी स्वीट गम ट्री के रोल, जो लैटिन भाषा का शब्द है, उससे ये अलग किया गया, उस रसायन से ये अलग किया गया और उसको नाम दिया गया स्टायरोल, जिसे अब स्टायरिन कहा जाता है। तो स्टायरोल से स्टायरिन बना, ये आपको याद रखना है। क्या बना? स्टायरोल से स्टायरीन बना है। उन्होंने यह भी देखा कि जब स्टायरोल को हवा, रोशनी या गर्मी के संपर्क में लाया गया तो यह धीरे-धीरे एक कठोर रबड़ जैसे पदार्थ में बदल गया, जिसे उन्होंने स्टायरोल ऑक्साइड कहा। 1845 तक जर्मन केमिस्ट अगस्त हॉफमैन, कौन? अगस्त हॉफमैन और उनके छात्र जॉन बेलीथ ने स्टायरिन का एक फॉर्मूला दिया। आपको ये फॉर्मूला याद कर लेना है, ये किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। फॉर्मूला आप याद कर सकते हैं C eight H eight, C eight H eight, ये स्टायरिन का फॉर्मूला होता है, ये आपको याद कर लेना है। और आपको बता दें, इसी क्रम में आपको बता दें कि सरकार ने क्या किया है। सरकार ने जितने लोग अभी तक मरे हैं उनको एक करोड़ रुपए मुआवजे के तौर पर देने का ऐलान किया गया है। मुख्यमंत्री वाई एस जगन जगन मोहन रेड्डी ने कहा है कि सभी तरीके के हालातों पर नज़र रखी जा रही है, किसी भी तरीके से इसकी जांच होगी और कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। अगर इसमें कुछ ऐसा फॉल्ट है जिससे अगर किसी को दोषी पाया जाता है तो उसे कड़ी से कड़ी कार्रवाई उस पर की जाएगी। आपको एक बात और बता दें कि ये प्लास्टिक पेंट टायर या टायर जो होते हैं, प्लास्टिक पेंट होता है, इन सबको बनाने में ये काम आती है ये गैस, और ये बहुतायत में इसका उत्पादन भी होता है। और भारत में इसका प्लांट लग रहा था विशाखापट्टनम के एक जगह पर, तो वहाँ पे क्या हुआ कि अभी हाल में ही इसका रिसाव हो गया जिससे कई लोगों की जान गई है। तो इससे हमें इतनी जानकारी मिल जाती है। अगर इसके संबंध में कोई भी क्वेश्चन जो एग्ज़ाम में बनेगा वो हम आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। अगले वीडियो के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। जय हिंद।